नमस्कार दोस्तों, Gardening Care चैनल में आप सभी का स्वागत है। वीडियो की शुरुआत करते हैं गुड़हल के इस सुंदर से फूल से। ये हाइब्रिड वैरायटी का पौधा है जिसमें बड़े साइज़ के फूल खिलते हैं। आप हाइब्रिड वैरायटी के गुड़हल के पौधे अपने गार्डन में ज़रूर शामिल करें। आज की वीडियो गुड़हल के पौधे के ऊपर नहीं है। आज मैं आपको बताऊंगा कि अब aprajita में फ्लावरिंग रुकने वाली है तो हमें इनके बीज कैसे कलेक्ट करने हैं ताकि नेक्स्ट सीजन हम इनके बीज आसानी से उगा पाएँ। अपराजिता में गर्मी के सीज़न में बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग होती है। इसके ब्लू कलर के फूल बहुत ही सुंदर दिखाई देते हैं। इनके बीज कलेक्ट करना भी बहुत ही आसान होता है। मटर की तरह इसकी फलियां बनती हैं। यदि हम इनकी फलियों को सूखने के बाद नहीं तोड़ेंगे तो अपने आप ही ये बिखर जाती हैं। इनके बीज अपने आप ही नीचे गिर जाते हैं और नेक्स्ट सीज़न इनके नए नए पौधे अपने आप उग जाते हैं। ये देखिए, इस प्रकार जब इनकी फलियां सूख जाएं तो आप इनको तोड़कर रख लें। जब हम इनकी सूखी हुई फलियों को तोड़ते हैं तो ये अपने आप ही खुल जाती हैं। देखिए, इस प्रकार इनके दाल के आकार के छोटे-छोटे बीज होते हैं। इनको निकाल कर आसानी से स्टोर कर सकते हैं। यदि आप इन सभी फलियों को एक साथ रख देते हैं तो और भी अच्छा रिजल्ट हमें मिल जाता है, क्योंकि इनकी मॉइस्चर इनके बीजों में बनी रहती है जो बहुत ही ज़रूरी होती है। यदि हम अधिक टाइम तक इनके बीजों को खुला रख देंगे तो इनमें मॉइस्चर नहीं रहेगी और ये बीज ग्रो नहीं होंगे। इनकी फलियों समेत ही आप इनको रखें ताकि ये अधिक समय तक स्टोर किए जा सकें। इसके फूल खिलने के बाद ये फलियां बन जाती हैं और ये फलियां सूखती रहती हैं। जो भी फलियां सूखती हैं आप उन फलियों को तोड़कर रख लें। इस बेल को ग्रो करना बहुत ही आसान होता है। जितने भी आप सीड ग्रो करोगे वे सारे आसानी से उग जाएंगे। तीन से चार दिन में इनके बीज उग जाते हैं और आप इनको एक बार लगा लोगे तो आपके गार्डन में ये पौधे हमेशा बने रहते हैं, क्योंकि इनके बीज अपने आप ही उगते रहते हैं। अपराजिता की बेल में अक्टूबर लास्ट तक फ्लावरिंग होती है। देखिए, अब इस बेल में फ्लावरिंग रुक गई है और इसकी फलियां तैयार हो रही हैं। अपराजिता की इस बेल को अक्टूबर लास्ट तक आप अपने गार्डन में रखें, उसके बाद इसकी फ्लावरिंग रुक जाएगी और आप इस बेल को निकाल दें ताकि विंटर फ्लावरिंग प्लांट से लगाए जा सकें। दिसंबर जनवरी की जब सर्दी पड़ती है तो ये बेल अपने आप ही सूखने लगती है, इसलिए आप पहले ही इस बेल को निकाल दें। अब इस टाइम जो आप सीड स्टोर करके रखोगे उनको आप फरवरी मार्च में दोबारा से लगा लें। अपराजिता की बेल एक शुभ बेल मानी जाती है। इसके और भी बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। आज की इस वीडियो में मैं केवल इनके सीड इकट्ठे करने ही बता रहा हूँ। नेक्स्ट किसी वीडियो में मैं इस बेल के फ़ायदे भी बताऊंगा। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.